हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज आपका एसएसटी का क्लास है तो एसएसटी में आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। और ये चैप्टर है आपके ज्योग्राफी पोर्शन में से चैप्टर नंबर वन और इस चैप्टर का नाम है earth in the solar system, ठीक है। और ये चैप्टर आपके टेक्स्ट बुक के ज्योग्राफी पोर्शन में से पेज नंबर वन पे है, ठीक है। तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे सोलर सिस्टम के बारे में, ठीक है। अब ये सोलर सिस्टम क्या होता है वो मैं आपको इस चैप्टर में आपको बताऊंगी, समझाऊंगी, ठीक है। Earth in the solar system. The bodies you see in the sky from the earth are called heavenly or celestial bodies, ठीक है। जब आप रात को, ठीक है, ऐसा करके जब आप रात को ऊपर करके आसमान की तरफ देखते हो तो आपको कुछ इस तरह से आप देखेंगे, है ना, आपको कुछ ऐसा दिखाई देते हैं, ठीक है। क्या इस तरह से कुछ दिखाई देते हैं, ठीक है। ये क्या है, इसको हम क्या कहेंगे, जो हमें इस तरह के जो दिखाई देंगे उसको हम बोलेंगे हेवनली बॉडीज़ या सेलेस्टियल बॉडीज़, ठीक है। अब इसमें क्या क्या होता है, अब देखो यहाँ पे कुछ हम क्लियर तो नहीं कह सकते कि क्या क्या है, क्यों? क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा दूर है, है ना, आसमान जो है बहुत ही ज़्यादा दूर है, स्काई जो है बहुत ही ज़्यादा दूर है, तो हमें ये क्लियर नहीं दिख रहा है। मगर इसमें क्या क्या होगा, इसमें होगा स्टार्स होंगे, प्लैनेट्स होंगे, कॉमेट्स होंगे, मून्स होंगे, ठीक है। इन सबको हम बोलेंगे हेवनली बॉडीज़, ठीक है। दे इंक्लूड स्टार्स, स्टार्स होता है, प्लैनेट्स होता है, कॉमेट्स होता है और मून्स होता है। Let us find out more about this heavenly bodies. अब हम ज़्यादा डिटेल से स्टार्स के बारे में, प्लैनेट्स के बारे में, कॉमेट्स क्या होता है, मून्स के बारे में हम इस चैप्टर में हम डिटेल से पढ़ेंगे, ठीक है। उसमें से सबसे पहले हम स्टार्स के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि स्टार्स, यानी कि इसको हम स्टार्स को हिंदी में क्या कहेंगे, सितारा, है ना। जब हम रात को देखते हैं तो क्या हो रहा होता है, जब हम रात को आसमान की तरफ ऊपर देख रहे होते हैं तो बहुत सारे स्टार्स जो है हमें दिखाई देते हैं और वो क्या कर रहे होते हैं, चमक रहे होते हैं। The twinkling spots of lights that we see in the sky at night, at night are called stars. जब हम बाहर जाते हैं रात को, जब हम आसमान की तरफ देखेंगे, स्काई यानी कि आसमान की तरफ जब हम देखेंगे तो हमें देता दिखाई देते हैं वहाँ पे ट्विंकलिंग स्पॉट्स, यानी कि छोटे-छोटे चमकते हुए, ठीक है, कुछ लाइट्स हमें दिखाई देंगे, है ना। तो वो सारे क्या है, स्टार्स है, ठीक है। There are billions and billions of stars in the universe. Universe में कितने हैं? बहुत सारे, एक नहीं है, दो नहीं है, सौ नहीं है, हज़ार नहीं, बल्कि बहुत सारे बिलियंस ऑफ बिलियंस स्टार्स होते हैं। ठीक है। अब ये स्टार्स क्या है? Stars are huge ball of very hot gaseous matter. Stars जो है बड़ा सा बॉल है, ठीक है, जो किससे बना हुआ होता है? गरम गैसेस से बना हुआ होते हैं। They are self luminous celestials that emits heat and light. और ये स्टार कैसा है? उसके पास खुद अपना हीट है, खुद अपने पास लाइट भी है। ठीक है, उसके पास हीट भी है यानी कि गर्मी भी है और लाइट, ठीक है, रोशनी भी है, इसीलिए उसको सेल्फ ल्यूमिनस बोलेंगे। ठीक है। The sun is the star nearest to the earth. जब हम दिन में आसमान की तरफ देखते हैं तो हमें क्या दिखाई देते हैं? अगर बादल नहीं होंगे तो क्या दिखाई देंगे हमें? सन दिखाई देंगे, यानी कि सूरज। क्या आपको पता है ये सन भी एक स्टार है? ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम कह रही है कि ये सन जो है वो भी एक स्टार है, है ना। जब हम रात को आसमान की तरफ देखते हैं तो बहुत सारे स्टार होता है, मगर वो तो बहुत छोटे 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 होते हैं, मगर सन जो है इतना बड़ा क्यों है? ठीक है, सन जो है इतना बड़ा इसलिए हमें दिखाई दे रहे हैं क्योंकि सन जो है सबसे नज़दीक है अर्थ के। ठीक है, सन भी इतना, सन जो है बड़ा है, बड़ा दिखाई देते हैं और हमें गर्म दिखाई, गर्म लगता है, है ना। क्यों? क्योंकि वो अर्थ के नज़दीक है, तो हम तम, तो हम उसको ज़्यादा बड़ा देख पाते हैं। ठीक है, कुछ जैसे कि एक आ, आ, क्या होगा, पेड़ होगा, यानी कि एक ट्री होगा, वो ट्री अगर हमारे सामने होगा तो वो बड़ा होगा पेड़। अगर उसी पेड़ को हम दूर जाके देखेंगे तो हमें छोटा सा दिखाई देगा वो पेड़, है ना, मगर साइज़ तो उसका सेम रहेगा, चेंज नहीं होगा। वो किससे फ़र्क किसका पड़ा है? डिस्टेंस का, यानी कि दूरी का, है ना। तो स्टार, ये सन जो है अर्थ से नज़दीक है, अर्थ के नज़दीक है, इसलिए हमें बड़ा दिखाई देता है, इसलिए उसका रोशनी जो है हम तक ज़्यादा पहुंचते हैं, उसका हीट हम तक ज़्यादा पहुंचते हैं, उसका लाइट जो है हम तक ज़्यादा पहुंचते हैं। सन जो है एक क्या है? एक स्टार है। समझ में आ रहा है ना? How stars are formed. अब स्टार्स जो है कैसे फॉर्म्ड होता होगा, मतलब कैसे बनता होगा? Stars are formed from huge clouds of dust and gas. <clears throat> स्टार्स जो है किससे बनता है? डस्ट, धूल और गैस से बनता है, ठीक है। <coughs> Stars are found in very large group, बहुत बड़े ग्रुप्स में होते हैं स्टार्स, ठीक है। अब अब आपको ये जो है स्टार जो है कैसे बनता है वो थोड़ा सा मैं इसको थोड़ा सा और डिटेल से मैं आपको बताना चाहूँगी। मैंने आपको बताया कि स्टार्स जो है कैसे फॉर्म्ड होता है, गैस, डस्ट और गैस से फॉर्म्ड होता है, ठीक है। अब कैसे फॉर्म्ड होता है? When the center of the cloud became thicker and uh, denser, it start shrinking into a thick disc and start uh, spinning rapidly. अब देखो ये जो है, अब यहाँ पे इस तरह से ये बना हुआ है डस्ट और गैस का। अब ये क्या करेंगे, अब जैसे जैसे ये स्पिन करेंगे, ये घूमेंगे, ठीक है, जैसे जैसे ये घूमेंगे वैसे वैसे ये इसका ये जो बीच वाला हिस्सा क्या होता जाएगा, ज़्यादा थिक होता जाएगा, थिकर मोटा होता जाएगा और डेंस यानी कि बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता जाएगा, ठीक है। And start spinning into thick disc, start spinning rapidly. अब ये बहुत ज़्यादा तेज़ से ऐसे ऐसे घूम रहे होते हैं। अब जब एक चीज़ बहुत ज़्यादा तेज़ तेज़ घूम रहे होते हैं तो ये क्या बनता है, धीरे धीरे करके ये थिक बनने लगता है, क्योंकि ये क्या होता है, श्रिंक होता है, छोटा होता है, ठीक है। पहले इतना बड़ा है, अब इसको हम घूमेंगे घूमेंगे तो ये श्रिंक होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। अब ये श्रिंक कैसे होगा, ये थिकर बनता जाएगा, ज़्यादा मोटा बनता जाएगा और ज़्यादा हार्ड बनता जाएगा, ठीक है। The centre of the spinning mass become hotter and hotter. अब जो ये जो बीच वाला जो है ज़्यादा हॉट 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 जो है गरम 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 होता जाएगा। Finally a change chain of reaction occurs where huge amount of energy, फिर उसमें एक जो है एनर्जी जो है वो हो, आ जाता है, ठीक है। जैसे कि कौन सा हीट आ जाता है, उसमें लाइट आ जाता है, ठीक है। और इस तरीके से क्या होता है, स्टार जो है फॉर्म्ड हो जाता है, ठीक है। पहले क्या होगा, गैस होगा, ठीक है, और क्या होगा, डस्ट होगा, ठीक है। अब ये क्या करेंगे, ये जो है स्पिन करेंगे, राउंड करेंगे। अब जैसे जैसे ये स्पिन करेंगे ये श्रिंक होता जाएगा, यानी कि छोटा होता जाएगा। अब जितना छोटा होगा अब उससे क्या होगा, वो ज़्यादा हार्ड बनेगा, ज़्यादा थिक बनेगा। तो जितना ज़्यादा ये स्पीड होता जाएगा उसमें एनर्जी आ जाएगा, उसमें यानी कि हीट आएगा, लाइट आएगा, ठीक है। इस तरह से स्टार जो है वो फॉर्म्ड होता है, यानी कि स्टार बनता है, ठीक है।
Star are found in very large groups और क्लस्टर। स्टार्स जो है मिलते हैं अलग बहुत बड़े बड़े ग्रुप्स में, यानी कि क्लस्टर्स यानी कि ग्रुप में मिलते हैं, ठीक है। These groups are called galaxies. उस ग्रुप्स को हम बोलेंगे galaxies. There could be several million stars in a galaxy, और एक गैलेक्सी में मिलियंस ऑफ स्टार्स जो है वो होते हैं, ठीक है। There are hundreds of billions of galaxies with more getting formed every uh, moments. अब जो है बहुत सारे गैलेक्सीज जो है, hundred of billions of galaxies है और भी बन रहे हैं और भी फॉर्म्ड हो रहे हैं। जो हमारा जो गैलेक्सी है वो कौन सा है? मिल्की वे गैलेक्सी है, उसको हिंदी में आकाश गंगा भी कहते हैं, ठीक है। अब उसके बाद ये हो गए हमारे स्टार के बारे में। स्टार क्या है? एक स्टार्स क्या है? अ, जो है स्टार्स जो है एक ट्विंकलिंग स्पॉट है, ठीक है, जो कहाँ पे होता है? आसमान में होता है, ठीक है। बिलियंस ऑफ बिलियंस स्टार्स होते हैं, ठीक है। स्टार क्या है? किससे बना हुआ है? गैस और डस्ट से बना हुआ है, यानी कि सन भी एक क्या है? स्टार है, ठीक है। अब हम देखते हैं constellation. When seen from the earth, some of the stars in the sky appears to be arranged in a recogniz-, uh, recognizable, uh, patterns. Hmm, these patterns of stars are called constellations. कभी-कभी जब हम क्या होता है, कभी-कभी जब हम रात को ऊपर आसमान में देखते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्टार्स होते हैं, ठीक है। अगर हम बहुत ही ज़्यादा ध्यान से हम देखेंगे तो हमें ये लगता है कि कुछ स्टार्स ने यानी कि ग्रुप ऑफ स्टार्स ने आसमान में एक शेप बनाया हुआ है, पैटर्न बनाया हुआ है, यानी कि शेप बनाया हुआ है, ठीक है। उसको कॉन्स्टलेशंस कहते हैं, ठीक है। कोई, अ, कुछ लगता है सम लुक लाइक एनिमल्स, कुछ जो है एनिमल्स के पैटर्न में होता है, कुछ लोग, अम, इंसान के शेप में होता है, या कुछ, अ, जो है चीज़ों के शेप में होते हैं। आप अपने घर में अपने मम्मी पापा से पूछो, या अगर उनको पता नहीं होगा, या अपने ग्रैंड पेरेंट्स से आप पूछो कि आप क्या आसमान में स्टार्स जो है क्या वो शेप बनाते हैं, उसका कुछ नाम होता है, ठीक है। वो पक्का बोलेंगे कि हाँ होता है, तो उसी को कॉन्स्टलेशन कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कुछ पिक्चर भी दिए गए हैं, आप अपने टेक्स्ट बुक में देख सकते हैं। देखो ये, ये है स्टार का बना हुआ पैटर्न, ठीक है। अगर हम इस तरह से इमेजिन करेंगे, अगर हम उसको देखेंगे बहुत ही ध्यान से, तो वो रिकॉग्नाइज हम करेंगे कि हाँ इस तरह का ये शेप लग रहा है। देखो स्टार्स है, इस तरह से बना हुआ है। अगर उसमें हम लाइन खींचते हैं तो कुछ इस तरह से बन जाता है, जैसे कि यहाँ पे कुछ इस तरह से बना हुआ है स्टार का, यहाँ पे कुछ इस तरह से बना हुआ है। ये क्या है? ये सारा कॉन्स्टेलेशन है। कॉन्स्टेलेशन मतलब एक पैटर्न, एक शेप जो किसने बनाया हुआ है? स्टार्स ने बनाया हुआ है, ऊपर आसमान में होता है और उसको जो है आ, मतलब वो सबको पता है कि हाँ ये जो है कॉन्स्टेलेशन है, ऐसा ऐसा कॉन्स्टेलेशन होता है, तो लोगों ने देखा है उनको, ठीक है। Since ancient times, hundreds of constellations have been identified in the sky. पुराने ज़माने से लेकर, यानी कि बहुत पुराने एंशिएंट टाइम्स, यानी कि या मतलब पुराने ज़माने से लेकर बहुत सारे लोगों ने हंड्रेड्स ऑफ ऐसे कॉन्स्टेलेशन जो है आसमान में देखा उन्होंने, ठीक है। और उसमें से सिर्फ साइंटिस्ट ने 88, 88 को जो है साइंटिस्ट ने एक्सेप्ट किया, यानी कि माना, ठीक है। उन्होंने नाम दिया कि हाँ सच में है। 88 कॉन्स्टेलेशन जो है किसने माना? साइंटिस्ट ने एक्सेप्ट किया कि हाँ है, नहीं तो हंड्रेड्स ऑफ कॉन्स्टेलेशन है। Two of the more easily recognizable constellations are Ursa Major and Orion, ठीक है। उसमें से दो कॉन्स्टेलेशन जो बहुत ही आसानी से हम उसको रिकॉग्नाइज कर पाते हैं, यानी कि पता चल जाता है कि हाँ ये दो जो बहुत ही मशहूर है वो कौन सा है? उर्सा मेजर, ये वाला, ठीक है, ये वाला सबको दिखाई देता है, ठीक है, और ये और ओरियन ये वाला, ठीक है, ये दोनों जो है कॉन्स्टेलेशन है जो मोर रिकॉग्नाइजेबल है, यानी कि हाँ सही है। बोलेंगे कि आसमान की तरफ हम देखेंगे, हाँ देखो देखो वो उर्सा मेजर है, हाँ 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 दिखाई दे रहे हैं, इस तरह से हम कोई भी उसको पहचान सकते हैं, ठीक है। अदर्स इंक्लूड, और बहुत सारे हैं, ये दोनों नहीं है, अभी 88 बोला ना, 88 को साइंटिस्ट ने एक्सेप्ट किया हुआ है, तो उसमें से बहुत सारे हैं, जैसे कि कैनिस मेजर है, यानी कि डॉग, ठीक है, लियो है यानी कि लायन, टॉरस है यानी कि बुल, ठीक है, इस तरह के शेप का पैटर्न का कॉन्स्टेलेशन जो है साइंटिस्ट ने देखा और उसको एक्सेप्ट भी किया, हाँ है करके, ठीक है। उर्सा मेजर को ग्रेट बियर भी कहते हैं।
ठीक है। अब हम नेक्स्ट हमारा टॉपिक है the solar system. क्या है? Solar system. The sun and the various object that move around it. Sun यानी कि सूरज और बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो सूरज के आसपास रिवॉल्व करते हैं, मूव करते हैं, ठीक है, उसको हम बोलेंगे सोलर सिस्टम। ठीक है, सन तो उसमें है ही है, और दूसरे क्या क्या है उसमें? प्लैनेट्स हैं, मून्स है, एस्टेरॉइड्स है, कॉमेट्स है और मीटियोर्स है। ठीक है, मीटियोर्स जो है, कॉमेट्स जो है, एस्टेरॉइड्स जो है, प्लैनेट्स है, मून्स है, ये सारे क्या हो, ये सारे क्या करते हैं? सन के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, उसको हम बोलेंगे solar system. Solar means of the sun. जो सन का जो फैमिली होता है ना, सूरज का जो फैमिली है, परिवार है, उसको क्या बोलते हैं? सोलर सिस्टम बोलते हैं। यानी कि हिंदी में सूर्यमंडल है ना, सूर्यमंडल जो होता है उसको क्या बोलते हैं? सोलर सिस्टम बोलते हैं। वो क्या है? जो उसमें आता है सन और उसमें आता है planets, moon, asteroids, comets and meteors, ये सारे आता है। ठीक है, अब यहाँ पे सोलर सिस्टम जो है यहाँ पे दिखाया हुआ है, ये है, इसको हम सोलर सिस्टम कहेंगे। ठीक है, sun at the center center and others revolve around it. ठीक है, अब जो है उसमें सन जो है सेंटर पे है। फॉर एग्जांपल मैंने एक यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है आप लोगों के समझ में आने के लिए। ठीक है, आप इसको देखो। ठीक है, ये ये जो है ये क्या है? सन, जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ये सन है, और ये सारा क्या है? बाकी प्लैनेट्स है। ठीक है, और ये सारे प्लैनेट्स क्या करते हैं? सन के चारों ओर इस तरह से ऐसे चक्कर लगाते हैं, रिवॉल्व करते हैं, चक्कर लगाते हैं। ये हो गया मर्क्यूरी। ठीक है, उसके बाद है वीनस। ठीक है, ये वीनस का रास्ता हो गया। ठीक है, फिर उसके बाद बाद कौन सा प्लेनेट है? अर्थ। अर्थ जिस पे जिसमें हम रहते हैं, ठीक है, वो भी एक प्लेनेट है। ठीक है, ये भी अर्थ भी सन का सन के चक्कर लगाते हैं। ठीक है, ये कौन से कितने नंबर पे है? थर्ड नंबर पे। सबसे नियरेस्ट कौन सा है? मर्क्यूरी है। उसके बाद कौन सा है? वीनस है। उसके बाद कौन सा है? अर्थ है। ठीक है, यानी कि ये थर्ड नंबर पे है, है ना। तो ये ये क्या है? ये सारा ये सोलर सिस्टम है। सोलर सिस्टम में क्या होता है? सन के चारों ओर जो है बाकी प्लैनेट्स जो है रिवॉल्व करते हैं, यानी कि चक्कर लगाते हैं, ठीक है। उनका अपना अपना रास्ता होता है, जैसे कि सन का ये वाला रास्ता है, ठीक है, उसी तरह मार्स का भी अपना ऐसे रास्ता होता है, ठीक है। तो इस तरह से वो रिवॉल्व करते हैं, ठीक है। तो <clears throat> इसको हम बोलेंगे सोलर सिस्टम। पहले मर्क्यूरी है, वीनस है, अर्थ है, मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, ठीक है, यूरेनस है और नेपट्यून है, ठीक है। ये क्या हो गया? सोलर सिस्टम, यानी कि क्या है? सूर्य मंडल। जो सन का जो फैमिली होता है उसको बोलते हैं सोलर सिस्टम, ठीक है। समझ में आया ना? अब देखो, Early astronomers thought that the sun and all the planets revolve around the earth. पहले एस्ट्रोनॉमर्स, एस्ट्रोनॉमर्स किसको कहेंगे? उन लोगों को कहेंगे जो प्लैनेट्स के बारे में, स्टार्स के बारे में, सन के बारे में, मून के बारे में जो स्टडी करते हैं ना, जो पढ़ाई करते हैं ना, उसको एस्ट्रोनॉमर्स कहते हैं। पहले एस्ट्रोनॉमर्स ने क्या बोला था कि सन जो है, ठीक है, sun and all the planets, sun और दूसरे प्लैनेट्स क्या करते हैं, अर्थ का चक्कर लगाते हैं। देखो, यानी कि ये फॉर एग्जाम्पल सन, एक तो ये सन है, दूसरा ये सारे, ये सारे, ये सारे, ये सारे, ये ये प्लेनेट है, ये सब क्या करता है, अर्थ का, यानी कि इसके चक्कर लगाते हैं। मैंने आपको पहले बोला ना, ये सन है और ये प्लैनेट्स क्या करता है, सन के अराउंड जो है मूव करते हैं, यानी कि चक्कर लगाते हैं। कुछ ऐसे लोगों के, कुछ ऐसे मतलब एस्ट्रोनॉमर्स ने कुछ बोला था, ऐसा बोला, ऐसा भी बोला था कि ऐसा नहीं है, मतलब जो अर्थ, ये बाकी जो सन और बाकी प्लैनेट्स जो है अर्थ के चक्कर लगाते हैं, उन्होंने ऐसा बोला, ठीक है। और वो थ्योरी जो है किसने फॉरवर्ड किया था? <clears throat> क्लॉडियस टॉलेमी ने। कब? 140 कॉमन एरा में, ठीक है। After years of scientific observation, फिर उसके बाद बहुत सालों के बाद जब उन्होंने साइंटिफ साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया कि ये वाला थ्योरी सही है या नहीं है, सच में क्या अर्थ के चक्कर लगाते हैं कि नहीं लगाते हैं, तो उन्होंने क्या किया कि कॉपर निकोलस कॉपरनिकस ने 1543 में एक नया थ्योरी उसने निकाला और उसने ये बोला कि सन जो है वो सेंटर में है, बीच में है एंड the earth बाकी जो है अर्थ मून और दूसरे प्लैनेट्स जो है वो सन के चक्कर लगाते हैं। ठीक है? और ये वाला जो है सही प्रूफ हुआ। <clears throat> ठीक है? तो ये जो अभी मैंने बोला कि ये सन है है ना? सन जो है ये सेंटर में है हाँ ये सेंटर में है और बाकी जो प्लैनेट्स जो उसमें अर्थ भी है, बाकी ये प्लैनेट्स जो है क्या कर रहे हैं? सन के चक्कर लगा रहे हैं। ठीक है? और ये थ्योरी जो है किसने फॉरवर्ड किया था, किसने बोला था? निकोलस कॉपरनिकस ने। ठीक है? इन्होंने बोला था। समझ में आया? <clears throat> अब हम द सन सन के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि सूरज, ठीक है? The sun is almost five billion years old. Sun जो है, ये सूरज जो है कितनी पुरानी है? फाइव बिलियन ईयर्स पुरानी है, ठीक है? The sun is made up of hot gases. Sun जो है किससे बना है? गर्म गैस से बना हुआ है। उसमें ज़्यादातर हीलियम और हाइड्रोजन है, ठीक है? ये आप लोग गैसों के नाम जो है याद रखेंगे, ठीक है? ये सन जो है किससे बना है? हॉट गैसेस से बना है और ज़्यादातर मेनली जो है कौन सी गैसेस है? हीलियम हीलियम और हाइड्रोजन, ठीक है? The surface temperature of the sun is 5700 degree Celsius. अब सन पे जो है टेम्परेचर जो है कितना होता है? 5700 डिग्री सेल्सियस होता है। अब यहाँ पे अगर 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है ना, जब अगर 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है ना तो तो बस बहुत ज़्यादा गर्मी है, जला देने वाला गर्मी है। ओहो, ये करो, ऐसे लगाओ, ठंडे पानी लाओ, ठंडा पानी लाओ, आइसक्रीम लाओ, कोल्ड ड्रिंक लाओ, हम ऐसा कहते हैं। आप सोचो वहाँ पे कितना ज़्यादा डिग्री सेल्सियस कितना है? Five thousand seven hundred degree Celsius, यानी कि कितना गर्मी होता होगा, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, ठीक है? You can imagine how hot is this, कितना गर्मी होगा। At the centre of the sun, अब सुनो, सन के सेंटर में यानी कि पूरा बीच में जो है, यानी कि पूरा यहाँ पे बीच में, सन के बीच में जो है टेम्परेचर जो है कितना है? 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस, ठीक है? ओहो हो, बिल्कुल वहाँ तो पिघल जाएँगे, ऐसे टिक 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 करने वाले हो जाएँगे, है ना? The sun's diameter is one three nine two zero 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 kilometre. Sun का डायमीटर, सन कितना बड़ा है? Thirteen lakh Ninety two thousand kilometre जो है इतना है, ठीक है। इसका मतलब it is one hundred and nine times bigger than the earth. Earth जिस पे हम रहते हैं, ये धरती है, इससे ये कितना बड़ा है सन? 109 टाइम्स बड़ा है, ठीक है। The sun is primary source of heat and light for living beings on earth. जब हम अर्थ पे हम रहते हैं, इंसान रहते हैं, अलग अलग तरह के एनिमल्स रहते हैं, अलग अलग तरह के प्लांट्स हैं अर्थ पे, है ना, तो हमें जो हीट और लाइट जो है वो हमें कहाँ से मिलता है? सन से मिलते हैं, ठीक है। जितना हमें हीट चाहिए, जितना हमें लाइट चाहिए, वो हमें मिल रहा है किससे? सन से, ठीक है। हम कहाँ पे है? अर्थ पे है, ठीक है। Life on earth is possible because of the its optimum distance from the sun. अब जो ये आ, हम अर्थ पे रह रहे हैं, इसका मतलब जो है अर्थ पे लाइफ पॉसिबल है। लाइफ पॉसिबल है तभी तो हम अर्थ पे रह रहे हैं, है ना। अब ये पॉसिबल कैसे हो पाया है? क्योंकि ये जो सन जो है, सन और ये अर्थ का डिस्टेंस जो है ठीक है, ठीक है। जैसे कि सन यहाँ पे है तो अर्थ यहाँ पे है, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस जो है ठीक है, ठीक है, तभी तो हम इसमें रह रहे हैं, रह पाते हैं, है ना। अगर ये बिल्कुल यहाँ पे होते, बिल्कुल अर्थ जो है अगर यहाँ पे बिल्कुल सन के सामने होते तो लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बहुत ही गर्मी होगा, है ना। अगर अर्थ जो है बहुत इधर है, कोने में है, इधर है, तो यहाँ पे भी लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो बहुत दूर है, है ना, यहाँ तक सन का हीट और लाइट नहीं पहुँच पाएँगे, तो यहाँ पे भी पॉसिबल नहीं होगा, है ना। तो जो अर्थ पे लाइफ पॉसिबल जो है इसलिए हो पाया है क्योंकि अर्थ और सन के बीच में डिस्टेंस जो है, दूरी जो है ठीक है, राइट है, यानी कि अच्छा है, ठीक है, ना ये ज़्यादा दूर है ना ये ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है, ना ये ज़्यादा यहाँ पे दूर है ना ये ज़्यादा यहाँ पे नज़दीक है। अगर नज़दीक होते, बिल्कुल नज़दीक होते तब भी पॉसिबल नहीं हो पाते, अगर बहुत ही ज़्यादा दूर होते तब भी पॉसिबल नहीं हो पाते, ठीक है। तो यहाँ पे अर्थ पे लाइफ पॉसिबल है, हम लोग रहते हैं, ह्यूमन बीइंग्स रहते हैं, <clears throat> एनिमल्स रहते हैं, प्लांट्स होते हैं, अलग अलग ट्रीज होते हैं, है ना। तो क्यों? क्योंकि इन दोनों का डिस्टेंस जो है ठीक है। समझ में आ रहा है ना?
सनलाइट, <laughs> अच्छा, distance from the sun. Sunlight reach the earth in about eight minutes, ठीक है। सन का लाइट यानी कि सूरज की रोशनी, ठीक है, सूरज की रोशनी, सन का लाइट, सूरज की रोशनी यहाँ तक पहुँचने के लिए कितना लगता है? एट मिनट। कितना लगता है? एट मिनट्स लगता है, ठीक है। तो ये हो गए सन के बारे में, समझ में आया? तो ये हमारे सन के बारे में हो गए। फिर नेक्स्ट क्लास में हम यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, हमारा टॉपिक होगा the planets, ठीक है। हम प्लैनेट्स के बारे में नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, तो अगर ये भी कंप्लीट करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो आज हमारा कौन-कौन सा टॉपिक था? आज हमारा था स्टार्स के बारे में मैंने आपको बताया कि स्टार्स क्या होता है, है ना। कॉन्स्टलेशन के बारे में मैंने, मैंने आपको बताया कि कॉन्स्टलेशन जो है मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ स्टार होता है जो क्या बनाता है, एक शेप बनाता है, एक पैटर्न बनाते हैं। और सोलर सिस्टम के बारे में मैंने बताया, सोलर सिस्टम क्या होता है, सन और दूसरे प्लैनेट्स जो सन के चारों ओर मूव करते हैं उसको सोलर सिस्टम कहते हैं, यानी कि सोलर सिस्टम मतलब फैमिली ऑफ सन, ठीक है, सूर्यमंडल, ठीक है। फिर मैंने आपको सन के बारे में बताया कि सन कैसे बना है, किन किन गैसों से बना है और ये कैसा है, ठीक है। तो यहाँ तक आपके समझ में आ गया ना? अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you.